हेलो आप स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल नंबर में मैं वेबसेट मिस्टा और टॉपिक आपके सामने है बताने को जोड़ियोत नहीं है परिमें संख्याओं के दसमलों परसार गयाद करना परिमें संख्याओं के दसमलों परसार किते प्रिमें संख्याओं के दसमलों परसार किते प्रिमें संख्याओं के दसमलों परसार या तो सांथ दसमलों परसार हो सकता है या असांत आवर्ती दसमलों परसार हो सकता है कव सांत होता है कव असांत होता है इसी चीज़ को हम लोग इस वीडियो में समझेंगे इसी टॉपिक को लेकर आपके सामने आया हूँ आसा करता हूँ कि यह टॉपिक आपके लिए बहुत ही हल्पूल होगा तो सुरी से लिए अंतक देखिए और इसे प्रश्ण सीखने का प्रयास किजिए चलिए इस वीडियों करते हैं देखिए सब्सक्राइब समझें कि दसंब्लो पसार जोगों के नहीं दसंब्लो पसार किल्के परिमय संख्याओ के ठीक है परिमय संख्याओ के सब्सक्राइब दूसरा और सब्सक्राइब दसंब्लो यहीं दो प्रकाइब पसार होते हैं कब सांथ होता है कब पसांथ होता है इस चीज़ को दो वहले समझ लेते हैं उसके बाद इस से रिलेटेट कुछ सवाल को सॉल्फ करेंगे और विशा कि आप जानते हैं कि या अब्जिक्टिम में पुछा जाता है ठीक है आप दोखिए सब्जिक्टिम भी आ सकता है यह बाद जानते हैं तो परिमय संख्याओ होता है क्यों जानते हैं और पूनांग है और Q is equal to not 0 या बात या पी और Q पूनांग और Q का मान 0 के बराबर नहीं ठीक है अब देखें इसमें पी जो है ना इसको हमदोर नमरेटर काते हैं यानि अमस काते हैं और Q is denominator ठीक है क्यों क्या है हाद है नमरेटर और इमेरेटर ठीक है समाझी रूल नमबर वान रूल नमबर वान यान दी Q कमार दो पाउड एन इन इन पाउड के पाउड एन ठीक है मतलब क्यों जो होगा हर भोगा उसका अभाजी गुनान खंद करने पर केवल दो और पाउड ही हो इस प्रस्थिती में जसमलो प्रशार आग जसमलो प्रशार सांद रूगा क्लियर यह बार समझ में आगे और देखे रूल नमर तो रूल नमबर तू यदि क्यू कामाण बरावर नहीं हो दो पाउड एन इन पाउड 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 तो दसमलो प्रशार आग और सांद होता है ठीक है क्लियर बार समझ में आ गई यहां पर भी इतने होता है Q का हम आऐ जगर में करेंगे और Q का अच्छ में भी और Q को अब आगे बढ़ते हैं क्लियर इसको हुआ एक सवाल मैं समझारा है नहीं समझे वो सवाल है सत्मुक्तर बाटा 210 ठीक है का दसमलो प्रसार क्या हुआ क्लियर इस सवाल को सुने देजिए सबसे पहले हम लोग इस सवाल को लिखेंगे सत्तर वाटा है कितना 210 अब इसको में सरलतम रूप में ब्यक्त करने के लिए दोनों का सबसे निकालेंगे जो संख्याओं से यह जाए जो एस्ट आएगा उससे अंस और अहर दोनों में भाग करेंगे तो साथ से यह कटेगा क्योंकि 77 और 27 10 का सबसे यह हो जाए 11 बटा 30 हो जाए यह जी आरा दा टीस है पी बटा कियूंके रूप में है की नहीं बताइए कि वटाकिल के रूपे है ने, क्यूं कमाने यांपर कितना है, तीस है, 30 का गुनन खंड हम दो दिखालेगे, 2 से भाग पल आएगा, फिर 2 से भाग नहीं लएगा, तो 3 से भाग करेंगे, 15 में तो भाग पल आएगा, 5 तो उसको नीचे दिखेंगे, क्या हुग है, प्रीस, 2 ग और 22 पांच की अत्रिक्त जो आपको दिखाई देगा तीन भी है दो पांच से तीन है अगर क्यों दो और पांच रहता तो इस परिम्हें संक्या का दिसम्हीब सांथ होता लेकिन यहाँ पर 2 और 5 क्या त्रिक्त एक संख्या है ओ है 3 इसलिए हम लोग लिखेंगे क्या Q is equal to not 2 का power n into 5 का power n इसलिए दस्मलोब परसार क्या होगा इसलिए परसार असान आवर्थी होगा असान आवर्थी होगा क्लियर बात समझ में आगई अब एक और example समझते हैं ज्यान के Q is the question है परिमे या संख्या परिमे या संख्या पंद्रा बटा सोला सो का दस्मलोब परसार बताएं यदि इस तरह के सवाल आप लोग सिख जाते हैं तो बहुत ही help फुल होगा आप लोगे जाम में देखिए परिमे या संख्या पर कितना है पंद्रा बटा सोला स्वाग लिया हुगा है शीर से इसको सरवतल रूपे ब्यक्त करेंगे अगर ब्यक्त होने वाला हो तब अगर नहीं कटने वाला हो तो फिल हरको लेकर के और उस्ता बुननखन करके बनाएक लेकिन यहां पर कतने वाला है या मत भाक वह रहेंगके इसमें कि अभावा नियुंसरे होत्ति ने की कण्दरा 550 कि कि इतना आया 3 बटा 320 और यह जो है पी बटा क्यू के रूप में हमें सिर्क मतलब है किसी क्यू से क्यू का भैलू कि इतना आपका 320 का क्या करेंगे हम लोग अब हाज उदना खंड याद करेंगे दो से भाग करेंगे तो 320, 170 दो से भाग करेंगे 320 में तो 160 भाग फलाएगा कि दो से भाग करेंगे 60 में तो 80 भाग फलाएगा कि दो से भाग करेंगे 80 में तो 40 भाग फलाएगा दो से भाग करेंगे, टारिश में तो बीस भाग पलाएगा, दो से भाग करेंगे बीस में दस भाग पलाएगा, और दो से भाग करेंगे, दस में पांच भाग पलाएगा हुआ है अब देखेंगे दो कितना गारेगे एक दो ती चार पांट छोग तो थैंदें दो का पांवर चोग गया इंटु पांच कितना बारे मत्त का पांवर एक हो गया अब देखेंगे महिदार बात यह है कि ये 320 का जो हमने गुणनखंड निकाला इस गुणनखंड में 2 और 5 ही है इसके इन दोनों के अलावें अन्य कोई संख्या नहीं ठीक है फिलिपिंग एक्चु की Q बराबर है 2 के पावर एम इनकी 5 के पावर एम किसलिए 10 लोग परचार क्या भोगा जी 10 लोग परचार जो होगा वा संख्या संख्या तो एस जी ये टॉपिक आप लोग अच्छा लगा हो तो किल्बर हमारे चैनल को सबस्काइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर की और सपोर्ट कीजिए ताकि इसी तरह के बने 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 टोपिक आपके सामने में लाओं और आप काना लुठाब है थेंक्यू